बहुत धोखा दिया किस्मत ने। 27 अगस्त को कुंभ राशि की चमकेगी किस्मत। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की बदलती स्थिति मनुष्य के जीवन को हर प्रकार से प्रभावित करती है। यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रहों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से व्यक्ति को हर तरफ से फायदा मिलता है, परंतु ग्रहों की चाल ठीक न होने के कारण जीवन में परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। ज्योतिष में महाबली हनुमान जी को सबसे शक्तिशाली देवता माना जाता है। इनकी कृपा से आपके जीवन की सभी संकटें दूर हो जाएंगी। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको 27 अगस्त की कुंभ राशिफल बताने वाले हैं। करियर संबंधित किए गए प्रयासों का फल मिलने वाला है। आज कोई बड़ी सफलता हाथ लग सकती है, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहेगा। आपका पूरा समय परिवार के साथ बीतेगा। घर के कामों में जीवन साथी का हाथ बटाएंगे। साथ ही बच्चों के करियर के लिए उनके गुरु से परामर्श लेंगे। इस राशि के जो लोग धर्म कर्म के काम से जुड़े हैं, उन्हें आज किसी बड़े समारोह में जाने का मौका मिल सकता है। वहां लोग आपका सम्मान भी करेंगे। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और विष्णु देव जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय विष्णु देव लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि की सामान्य राशिफल के बारे में। आज आप अपने मन में संतोष का भाव रखें। परिस्थितियों के कारण कुछ परेशान होना पड़ सकता है। दिन आज आपके लिए अच्छा रहेगा। अधिक प्रयासों के बाद भी जो चीजें आपको आज नहीं मिली हैं उसका आप अफसोस ना करें। यदि आज कार्यक्षेत्र और ऑफिस में आपके सामने कुछ मुश्किलें आती हैं तो आप पूरे उत्साह से उसे सुलझाने में लग सकते हैं। प्रेम के संबंध में दिन आज आपके लिए अच्छे फल देने वाला है। आज आप अपने खर्चों को लेकर कुछ परेशान हो सकते हैं। अपने सहकर्मियों से आज आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा। किसी छोटी यात्रा का आज एक कार्यक्रम बन सकता है। आज आपकी सामाजिक स्थिति में भी वृद्धि हो सकती है। कार्यक्षेत्र का विस्तार आज हो सकता है। किसी पर भी बहुत अधिक विश्वास ना करें। परिवार में कोई शुभ कार्य का आयोजन हो सकता है। अपने कामों की ओर ध्यान ना दे पाने के कारण आज आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। अधिक प्रयासों के बाद भी कुछ काम पूरे नहीं हो पाएंगे, इसके कारण आपका मूड खराब हो सकता है। अगर हम कुंभ राशि की ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आपके जीवन में बहुत सी उतार चढ़ाव भरी परिस्थितियां देखने को मिल सकती हैं। आपको परिस्थितियों के अनुसार सोच समझकर अपने कदम उठाने होंगे। परिवार में किसी बात को लेकर दिक्कत उत्पन्न होने की संभावना बन रही है। पारिवारिक मामलों में बुद्धिमानी से निर्णय लीजिए। आप अपनी वाणी और व्यवहार से दूसरों को अपना बना सकते हैं।
अगर हम कुंभ राशि की धन राशि पर की बात करें तो यह समय अपने दिमाग से काम लेने का है, न किसी दलाल या एजेंटों की बातों में आने का। आपके सहयोगी आपके कार्यों की आलोचना कर सकते हैं, लेकिन इससे चिंतित ना हो। कुछ खाली वक्त अपने मनोरंजन या आराम के लिए भी जरूर निकालें ताकि जीवन का मजा ले सकें। आज किसी खास संबंध या साझेदारी की संभावना है। रिश्ते चाहे औपचारिक हो या अनौपचारिक, लोगों को चुनने में समझदारी बरतें। आपकी प्रगति के मार्ग में आने वाली कठिनाइयों को आज आप दूर कर सकते हैं। आने वाले अवसर आपको उत्साहित बनाए रखेंगे। याद रखें, ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए कई टेढ़े मेढ़े और मुश्किल रास्तों से गुजरना पड़ता है। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशि पर की बात करें तो आज आप अपने ऑफिस में अपनी वाक कला का परिचय दे सकेंगे। हालांकि सफलता पाने के लिए आपको अपने उच्च अधिकारियों से बात करते समय बहुत से आत्मविश्वास की जरूरत पड़ेगी। इससे न केवल चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों पर विजय पा सकेंगे, बल्कि तनाव भरी परिस्थितियों में भी आसानी से काम कर सकेंगे और साथ ही अपने लक्ष्यों को भी आसानी से प्राप्त कर सकेंगे। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो आज का दिन मनोरंजन और आराम करने का है। आपका प्रियतम आपके रोमांटिक और डिप्लोमेट स्वभाव का दीवाना है। यह रोमांटिक क्षण और भी रोचक हो जाएंगे जब आप अपने सोना के साथ जुड़े भावनात्मक संपर्क का पूरे दिल से स्वागत करेंगे। आज आपके रास्ते में आने वाली हर बाधा दूर होगी। अभी आपका उत्साह दूसरे ही स्तर पर है और आप अपने साथी के साथ कुछ खास पल गुजारना चाहते हैं। आपका साथी आपको दिलो जान से चाहता है, इसलिए उनकी अभिलाषाओं का खास ख्याल रखें। याद रखें, दुनिया में ऐसी कोई भी समस्या नहीं है जिसका हल ना हो। अगर हम कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशि पर की बात करें तो हाल ही में सेहत से संबंधित परेशानियों से जूझने के बाद आज आप अपने पैरों पर खड़े होकर अच्छा महसूस करेंगे। आज वह दिन है जब आप अच्छी सेहत के महत्व को समझेंगे, इसलिए ध्यान रखें कि आप सही भोजन लें और रोज व्यायाम करें। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं अशुभ मंगल की वजह से आपको होने लगती है परेशानी, शुभ बनाने के लिए करें यह उपाय। सभी ग्रहों में मंगल ग्रह को सेनापति का दर्जा दिया गया है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में मंगल ग्रह की स्थिति मजबूत है तो इसकी वजह से व्यक्ति के जीवन में मंगल ही मंगल होता है। परंतु कुंडली में मंगल की कमजोर स्थिति के कारण जिंदगी में बहुत सी परेशानियां उत्पन्न होने लगती है। एक के बाद एक किसी न किसी समस्या से गुजरना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कुंडली में अशुभ मंगल की स्थिति शुभ हो जाए तो इसके लिए आज हम आपको कुछ सरल उपाय बताने वाले हैं।
जिसकी सहायता से कुंडली में मंगल मजबूत बनेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं मंगल खराब होने की वजह से किस तरह से परेशानियां होती हैं उसके बारे में। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में मंगल की स्थिति खराब है तो इसके कारण आत्मविश्वास और साहस का स्तर कमजोर हो जाता है। मंगल खराब होने के कारण संपत्ति और जमीन के मामलों में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। कुंडली में मंगल ग्रह खराब होने के कारण व्यक्ति को रक्त संबंधित समस्याएं होने लगती हैं। मंगल अशुभ होने की वजह से कर्ज और मुकदमेबाजी जैसे मामले होने लगते हैं। अशुभ मंगल होने के कारण इंसान को जेल भी जाना पड़ सकता है। मंगल की खराब स्थिति के कारण शादीशुदा जिंदगी में बहुत सी परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। पति पत्नी के बीच आपसी संबंध खराब हो जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं संपत्ति संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को मंगल की अशुभ स्थिति की वजह से संपत्ति संबंधित समस्याओं से गुजरना पड़ रहा है तो ऐसी स्थिति में मंगलवार के दिन आप एक तिकोना नारंगी रंग का ध्वज लीजिए। इस पर आप लाल रंग से आप राम लिख दीजिए। इसके बाद आपको मंगलवार के दिन ही हनुमान मंदिर में जाकर इस ध्वज को अर्पित कीजिए। इस उपाय को करने से संपत्ति से संबंधित सभी समस्याएं दूर होंगी। अब बात करते हैं मंगल दोष की वजह से शादी में बाधाओं को दूर करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। अगर मंगल दोष की वजह से विवाह में किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न हो रही है तो आप हर मंगलवार को उपवास रखें। आप मंगलवार को नमक का सेवन मत कीजिए। शाम के समय आप हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर और लाल वस्त्र चढ़ाएं। इसके बाद आपको सुंदरकांड का पाठ भी करना होगा। तो दोस्तों, यह थी अशुभ मंगल को शुभ बनाने के उपाय। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।